हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। आज का मैच होने जा रहा है प्लेटिनियम थ्री के अगेंस्ट मैन इन ब्लू। तो भाई ये प्लेयर ज़्यादा ही OVER Confidence था, हमें हल्के में ले रहा है। इसने मेलबर्न ग्राउंड सेलेक्ट किया है और हमने यहाँ पर टॉस जीत कर पहले बैटिंग करने का फैसला किया है। अब ये हल्के में इसलिए ले रहा था क्योंकि मैं सिल्वर पे था और शायद ये अपने को जानता भी नहीं था, तो बनता था भाई इसका हल्के में लेना, बड़ी रैंक का प्लेयर है। तो गाइज़ यहाँ पर सोनमार्श से हम ओपन करवाने वाले हैं। ये जो लिविंगस्टोन से बॉलिंग कर रहा है ये प्रो वाला है भाई, इसके पास में लेग स्पिन फ्लिपर दोनों है। तो पहली बॉल पहली बॉल फ्लिपर करी थी, यहाँ पर बटन टैप नहीं कर पाए और पहली बॉल पे हमारी इतनी गंदी शुरुआत हुई है, क्यों नहीं अपोनेंट हम पे हंसेगा। तो नेक्स्ट बॉल, इस बार लेग स्पिन करी थी हमने, स्ट्रोक शॉट खेला है और दो रन निकाल लिए, क्योंकि पहली बॉल पे मुझे पता चला कि इसके पास लेग स्पिन फ्लिपर है, मुझे भी ये पता नहीं था पहले। इस बार ज़ीरो पेस बॉल फ्लिपर करी थी हमने, बैकफुट खेला है और क्या खूबसूरत बाउंड्री यहाँ पर हासिल करी। तो चलिए भाई छः रन हो चुके हैं। एक बार फिर फ्लिपर करी थी, लेट हुए और यहाँ पर दूसरी विकेट जाती हुई। तो इतनी खास शुरुआत यार हमारी हुई नहीं है, पहले ओवर में मात्र आठ रन आए। तो नेक्स्ट ओवर स्वेप्सन करेंगे, परफेक्ट दो लेग स्पिनर लेकर चल रहे हैं मेलबर्न में। तो पहली बॉल स्वेप्सन का स्वागत बहुत अच्छे तरीके से किया है। नेक्स्ट बॉल फुल पेस करिए, एक बार फिर उसी दिशा में शॉट खेला गया है, लेकिन इस बार फील्डर पकड़ लेंगे और दो ही रन मिलेंगे। इस बार देखते हैं, इस बार ज़ीरो पेस बॉल है, एडवांस खेला है, फ्लिपर बॉल थी और बढ़िया पिक किया इसे, एक बाउंड्री और हासिल करी है। इस बार नेगेटिव बॉल करने का प्रयास, हमने भी चतुराई से स्ट्रोक शॉट खेल के बाउंड्री निकाली है। तो यार हमारे अच्छे खासे यहाँ पर पावर प्ले में रन हो चुके हैं। सेकेंड ओवर में हमने भी कमबैक कर लिया है। अब निसार करने वाले हैं, पहली बॉल पे हुक खेला है लेकिन दो ही रन मिलेंगे, हल्का सा मिस किया यहाँ पर थरंगा ने। निसार काफ़ी स्लो बॉल करते हैं भाई। इस बार ओवर पिचिंग करी थी, रेडिकल बैट्समैन है सामने, इसलिए हमने रिस्क नहीं लिया, तो सिंगल डबल कर लिया यहाँ पर। अगेन ओवर पिचिंग बॉल, इस बार फ्लिक किया है, टाइमिंग इतना खास नहीं, लेकिन मिलेंगे दो रन। जी हाँ भाई, यहाँ पर दो रन चुरा लिए, तो अच्छा खासा स्कोर हो चुका है, तीन ओवर थर्टी नाइन रन, जो कि मेलबर्न के हिसाब से ठीक है। डॉसन आया नेक्स्ट ओवर लेके, मैं समझा ये वाइट बॉल होगी, लेकिन यार क्या ही परफेक्ट पिचिंग थी अपोनेंट की, इसे बॉल करार दिया गया है। एक बार फिर वैसी पिचिंग करी है, लेकिन इस बार हमने कट शॉट लगाया। इस बार इंतज़ार नहीं करा कि वाइड जाएगी, जिसके चलते दो रन मिलेंगे। ओवर की तीसरी बॉल, इस बार वाइट बॉल देखने मिली है। हम दो स्टेप पीछे हो गए, कट शॉट खेला है और खूबसूरत सिक्स। गजब, यहाँ पे थरंगा बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी करते हुए और साथ में पेन। एक बार फिर कट शॉट खेला है, लेकिन जाएगी फील्डर के हाथों में और यहाँ पर दो रन चुराने का प्रयास और लग रहा है रन आउट हो गए, बिल्कुल हो गए यार। यहाँ पर थरंगा की इनिंग ख़त्म होती हुई। तो लास्ट ओवर तस्कीन अहमद करेंगे। पहली बॉल ओवर पिचिंग करिए, पीछे की ओर खेला और पहली बॉल पे विकेट। जी हाँ भाई, पहली बॉल पे कैच दे बैठे पेन। तो यार बैक टू बैक दो विकेट हमारे जाते हुए, दोनों ही ओपनिंग जोड़ी। कॉलिंग डी ग्रैंड होम को लेकर आए, मिथुन करेंगे अहमद का सामना। एक बार फिर स्ट्रेट बॉल करी, बढ़िया शॉट पीछे की ओर खेला है और मिलेगी बाउंड्री। इस बार आउट स्विंग बॉल है और इस बार कमाल का टाइमिंग, पूरे छः रन के लिए। ये इनिंग की लास्ट बॉल है। इस दफ़ा कट शॉट लगाया है, लेकिन फील्डर वहाँ तैनात, जिसके चलते दो ही रन मिलेंगे। तो गाइज़ यार हमने 63 रन यहाँ पर बना लिए। वैसे तो स्कोर कम है, लेकिन मेलबर्न के हिसाब से ठीक है। तो अंकित शर्मा आए यहाँ पर ओपनिंग करने, हमने स्वेप्सन से करेंगे। तो पहली बॉल लेग स्पिन करिए, यहाँ पर कमाल का एडवांस शॉट देखने मिला है भाई, गजब। इस बार फ्लिपर करिए और यहाँ पर गैस करके खेला इन्होंने और इसे भी पहुँचाया बाउंड्री के बाहर। बैक टू बैक दो बाउंड्री यहाँ पर अपोनेंट के लिए आती हुई। इस बार स्टंप लाइन में फ्लिपर करिए, लेकिन यहाँ फ्लिपर को अर्ली कर गए। जी हाँ भाई, अंकित शर्मा संभाल नहीं पाए बैट्समैन। ये देख लीजिए लिविंगस्टोन आ चुके हैं, सबसे बड़ी टाइमिंग वाले बल्लेबाज। हमने लेग स्पिन करी है क्योंकि ये रेडिकल है और इसका हमें प्रॉफिट भी मिलने वाला है। पहली बॉल पे लिविंगस्टोन को आउट किया, मज़ा आ गया। डॉसन आया अपना नेक्स्ट ओवर लेकर। पहली बॉल दूसरा से करेंगे शुरुआत।
और यहाँ पर खूबसूरत एडवांस शॉट देखने मिला है, टाइमिंग से भरपूर पूरे छः रन। इतने बड़े ग्राउंड में सिक्स मार दिया इस भाई ने। इस बार कैरम करी है और यहाँ पर भी लॉफ्टेड शॉट खेलने का प्रयास, लेकिन लेट हुए। बॉल जैसी चेंज करी वैसी विकेट मिली है। डॉसन को लाया है, काफ़ी जल्दी आ गया डॉसन। इस बार दूसरा करिए, बैक टू बैक हम बॉलें चेंज कर रहे हैं। ये देखिए भाई इसका प्रॉफिट मिला है, बॉल डॉट हुई है। रिक्वायर रन रेट बढ़ते जा रहा है। इस बार भी दूसरा करी थी और काफ़ी अर्ली किया है। डॉसन की भी विकेट यहाँ पर मिल गई है। डॉसन ने डॉसन की विकेट निकाली। राधा कृष्णन तीनों ही स्पिनर बैक टू बैक लगा दिए हमने यहाँ। पहली बॉल आर्म करी है, फील्ड खुल चुकी है अब। फ्लिक किया है, टाइमिंग इतना खास नहीं, फील्डर है भाई वहाँ पर और दो ही रन मिलेंगे। तो अब होना है सत्रह बॉल में चौवालीस रन। इस बार टॉप स्पिन करी थी, बाहर निकल कर खेला है और क्या खूबसूरत बाउंड्री हासिल करी। तो फाइट अभी भी जारी है अपोनेंट की ओर से। इस बार दूसरा करेंगे और यहाँ पर कट लगाया है क्या यहाँ पर, जी हाँ यहाँ पर दो रन मिल जाएंगे। इस बार दो रन मिलेंगे अपोनेंट को। एक बार फिर दूसरा करिए और फिर कट लगाया है, काफ़ी अर्ली किया है। कैरम का वेट कर रहे हैं यहाँ पर अपोनेंट, लेकिन हमने इन्हें दूसरा ही दिया हर बार, तो दो ही रन मिलेंगे। अब लास्ट के दो ओवर बत्तीस रनों की ज़रूरत। एल बटलर करेंगे अपना फोर्थ ओवर। पहली बॉल इन स्विंग करिए, गजब कट शॉट यहाँ पर देखने मिला है एडम डेवसिच, जिन्होंने बाउंड्री से स्वागत किया है बटलर का। Next ball again short ball करिए और इस बार बाउंसर समझकर खेलने का प्रयास मिस किया है। इस दफ़ा यॉर्कर करेंगे और भाई यहाँ पर कट लगाना चाहते थे, यही होता है प्रीसेट बार बार चेंज करने में। अगेन शॉर्ट बॉल करिए, इस बार पिक कर ली, इस बार गैस कर लिए भाई और मिल गए चार। तो लास्ट ओवर अशरफ करेंगे, जिसके पास स्किल नहीं है, ओनली स्ट्रेट बॉल है। तो हमने आउट स्विंग करी है और यहाँ पर परफेक्ट टाइमिंग था, लेकिन एज लगा है। यदि वह फील्डर नहीं होता तो ये शायद बाउंड्री होती। इस बार राउंड विकेट करिए, स्ट्रेट बॉल है, काफ़ी अर्ली खेल रहे हैं, टाइमिंग नहीं कर पा रहे अपोनेंट। तो जाइए ज़्यादा Over Confidence की वजह से होता है भाई। और यहाँ पर ओवर थ्रो के कुछ रन और मिल गए इन्हें। अपोनेंट ने हल्के में ले लिया है सिल्वर समझ के, जिसके चलते इन्हें भुगतना पड़ रहा है लास्ट में।
तो यहाँ पर सामने की ओर खेलने का प्रयास डॉट हुई है और देख लीजिए भाई ग्यारह रनों से हमने ये मैच विन किया है। तो गाइस कैसी लगी आपको बॉलिंग कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो यदि पसंद आई हो तो please like subscribe and share करें।